ओम सिरी गने साय नमा दोस्तू एश्टो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हाड़ दिक श्वागत हैं दोस्तू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 27 जुलाई बुद्वार के रासी फल्क के बारे में की यह दिन मेश रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला ह किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोग उसे रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर ने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में न सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तों जीवन साती से आज आपको शहुग प्राप्त हो सकता है परन्तु उसके लिए संबंध मदूर बनाए रखना बहतर रहेगा वेवसाएक दरश्टी से आज आपको अच्छा लाब प्रा बतन करें आप जिस भी किसी कारये को कररे हैं उस कारये से संबंधित आज आपको अच्छी काम्यावी प्राप्त होनी की संभावना बन रही हैं साथी साथ आपको नोकरी बदलने में भी काफी लाब मिल सकता है और आपके केरियर के लिए यह परिवर्तन काफी अच्छा दूसरी और विद्ध्यार्तियों को भी उच्च सिक्षा प्राप्त करने के अच्च अवसर प्राप्त हो सकते हैं जिससे उनकी लंबे समय से प्रतिक्षित उच्च सिक्षा की कामना पूरी हो सकती हैं ज्यादोस्तो कार्य चेत्र से जुड़े लोगों को भी आने वाले समय में पदुन्नती के रास्ते खुलेंगे और आपको नेने विचार आएंगे जिन्हें अपना कर आप कार्य इस्थल पर भी अच्छा प्रदसन कर पाएंगे आप अचल संपत्ति प्राप्ति के लिए भी निवेस कर सकते हैं तो आपको लाब प्रद हो सकता है कामकाज से संबंदित किसी मित्र से भी संबंद अच्छे हो सकते हैं या दोस्तो आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा परिवारिक जीवन में उल्लास में वातावर्न रहेगा सुब समाचार मिलने से तथ वह भी आज सफल हो सकता है जिससे आपका मन बहुत दिप्रसन रहेगा दोस्तो साती सात यदि आप नोकरी करते हैं तो भी साइड वैवसाय करने का आज आप प्रतन कर सकते हैं या किसी के साथ मिलकर कार्रे वैवसाय को नई दिसा दे सकते हैं या आप किसी तरह का कोई आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता है दोस्तों कुछ लोगों का अपने परिवार से अलगाव हो सकता है इसके अतिरिक्त आप अपने करेछित्र में व्यस्त होने के कारण तथा जीवन के अन्य पहलूओं पर अधिक समय देने के कारण अपने परिवार को अधिक समय न अन्यता आपके कार्याले में आपको परिसानियों का सामना करना पड़ सकता है कार्या सफलता के लिए आपको द्रण इक्षा सक्ती और मनोवल की आवश्कता होगी साथी साथ आप अपने वित्य प्रवंदन के प्रती काफी सचित रहेंगे फिर भी आपके खर्च और बचत के बीच उतार चड़ाव की इस्तिती बनी रह सकती है इसे बहतर बनाने के लिए आपको उत्तम वित्य प्रवंद पहले से ही तेयार करना चाहिए ताकि प्रती कूल समय में परिसानियों से बचा जा सके यदा कदा अनावशक बातों को लेकर घर में कहा सुनी हो सकती है माता का शयोग तफा सुख प्राप्त आपको हो सकता है परन्तु पिता के सयोग और सुख को लेकर सस्पैंस हो सकता है साथि साथ कारे चेटर में भी काम के अधिता रहेगी और कारे सपलता के लिए आज आपको कड़ी मेहनत करने पड़ेगी परदोर के बावजूद कारों में अफेक्चित सपलता नहीं मिलने से मन वेथित रहेगा किरूद पर आज आप नियंतन एम मानी पर सेयम रखे अनियता बेवजा विवाद में फस सकते हैं थोड़ा साफधन रहें दोस्तो अब बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ के से रहने वाली हैं दोस्तो आज आप कहीं गूमने फिरने के लिए ओफर कर सकते हैं तब ही आपके प्रेम जीवन में विरत्दी होगी और प्यार के साथ साथ हर तरह के सैयोग की संभावना उत्पन हो सकती है एक दूसरे के कामकाज को लेकर भी आज सैयोग हो सकता है जया दोस्तो आज आप अपने प्रेम जीवन का पूर्ण रूप से आनन्द लेंगे और अपने प्रेतम को स्पेसल फील करेंगे इससे आपके प्रेम जीवन में मधूरता और बढ़ेगी और एक दूसरे के प्रती आकरशन की भी व्रत्दी होगी जै दोस्तो प्रेम संबंदों को लेकर आज इस्तितियां आपके काफी अनुकूल रहने वाली हैं परन्तु आप अपने प्रेमी प्रेमिका के ऊपर पूर्ण विस्वास रखते हुए एक दूसरे के साथ समय बिताने का आज प्रेतन करें साथ साथ यदि आप किसी को प्यार करते हैं और उसे पता ही नहीं तो ऐसे में एक दूसरे को समझना और एक दूसरे को समझाना आवशक है यदि आप पहले से ही किसी को प्यार करते हैं तो आप उनको प्रपोज कर सकते हैं आज का दिन आपके लिए बहुती लकी सावित होने दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वैवसाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो आज ग्रहों की इस्तिती आपके अनुकूल रहने से आर्थिक लाब और नौकरी में तरक्की के योग बन रहे हैं कारो बार आज अच्छा चलेगा और कारो में आज आपको अच्छी सपलता मिलने से धन लाब केस्टी रहेगी विध्यार्तियों के लिए वे समय आज का काफी अच्छा रहेगा दोस्तो साथी साथ आज आप प्रॉपर्टी में भी निवेस कर सकते हैं जो आपके लिए भविस्ते में आगे चलकर काफी लाबदाएक साबित होगा या दोस्तो धन के लेंदेन के लिए भी आज का समय आपके लिए बहुती अच्छा साबित होने वाला है दोस्तो कारे चितर में आपके अनुकूल वातावरन रहेगा हाला कि कारे भार की भी अधिकता रहेगी लेकिन कारों में सपलता मिलने से धनलाब की भी काफी अच्छी स्थिती रहेगी नौक्री में भी तरक्की के योग आपके लिए बन रहे हैं जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला है दोस्तो आज आपको अपने स्वास्थ का भी विशेश रूप से ध्यान रखना होगा क्योंकि अत्यादिक सोचने और चिंताओं के कारण आपका स्वास्थ बिगड़ सकता है साथ साथ पेट से संबंदित समस्याएं अधिक परिशान आपको कर सकती हैं इसलिए आज आप नेगटिव विचारों से दूर रहें सोचने समझने में आप समय अपना व्यर्थ ना करें और साथ साथ अपने खान पान पर भी आज आप विशेश रूप से ध्यान दें साथ साथ दोस्तों अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश उपए क्या है दोस्तो आज आप जब भी इस्नान करें बस इस्नान करने से पहले नहाने वाले पानी में आप चुटकी बर हल्दी डाल कर इस्नान करें इसके साथ ही आप इस्नान करते समये मनीमन ओम नमो भगवते मंत्र का मनी मन आप जाप करते रहें ज्यां दोस्तो इस नानादी से निर्वत्र जब आप हो जाएं उसके बाद आप बहुती सच्चे मन से श्रद अबाब से भगवान विश्णु जी के सामने एक घी का दीपक जलाएं और वहीं बैटकर आप विश्णु से सस्त नाम का भी पाट अवश्य करें ज्यां दोस्तो इतना करने मात्र से ही भगवान विश्णु बहुत जल्द प्रसन होंगे आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परेशाने चल रही हैं सभी परेशाने उगांत करेंगे और आपके जीवन में खुसिएं खुसियां होंगी जयां दोस्तो आप इस उपाय को वश्य करें आपको इससर करने से अवस्य ही लाब प्राप्त होगा दोस्तो भगवान विश्णु जी का शिरवाद आपको प्राप्थो सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जैसरी हरी विश्णु अवस्चे लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद